दोस्तों STUDY91 के यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज आप सभी के समक्ष मैं लेकर हाजिर हूं modern history में अगली क्लास को लेकर के, जिसमें चर्चा करेंगे दोस्तों हम लोग आज भारत के प्रमुख वायसरायों के बारे में। इसके पहले भी दोस्तों भारत के वायसराय से संबंधित तथ्यों को आपको बताया गया है। देखिए समय समय पर इतिहास को एक बराबर में लेके चल रहा हूं। जैसे कभी मान लीजिए वायसराय का टॉपिक है, फिर वायसराय का टॉपिक कुछ देर आगे ले चल के बीच में चार्टर एक्ट का टॉपिक आ जाता है, फिर उसी बीच में दोस्तों धार्मिक सुधार आंदोलन चल रहे थे, इस वजह से सीक्वेंस में चीज़ें ले चल रहे थे। लेकिन अब मैंने फैसला किया है कि अब यहाँ से जब हम एक बार वायसराय के बारे में पढ़ना शुरू करेंगे तो भारत को आज़ाद कराकर ही दोस्तों वापस लौटेंगे और तब दोस्तों वापस आएंगे, ठीक है। और उसके बाद की जो टॉपिक होगी फिर उसका भी स्टडी हम लोग किया जाएगा। और वैसे भी दोस्तों हम लोग अब 20वीं शताब्दी की तरफ पहुंचने वाले हैं, क्योंकि बाकी जितने भी धार्मिक सुधार आंदोलन थे उनसे संबंधित तथ्यों के बारे में मैंने आपको पहले भी बता दिया। अब एक टॉपिक और रह चुका है दोस्तों, भारत में कांग्रेस की स्थापना, ठीक है, या फिर कांग्रेस की स्थापना से पहले जिन जिन समूहों और संस्थाओं का निर्माण हुआ था उनके बारे में भी पढ़ना रह गया है, वहां से भी क्वेश्चन मैं कलेक्ट कर रहा हूं और आगे वो भी मिलेगा। बट अभी मुझे लगता है कि इस टॉपिक को पूरी तरह से आगे लेके चलना चाहिए, ठीक है। तो याद रखेंगे दोस्तों, आज जिन वायसराय के बारे में पढ़ने वाले हैं वो उनका नाम है दोस्तों Lord Meyo के बारे में आज हम पढ़ेंगे, उनसे संबंधित सवालों को देखेंगे। लॉर्ड नार्थब्रुक के बारे में आपने सुना होगा और साथ ही साथ लॉर्ड लिटन के बारे में भी पढ़ा जाएगा। तमाम ऐसे सवाल हैं जो आपसे आपकी परीक्षा में पूछे जाते हैं। जैसे सवाल आता है दोस्तों, Bhartiya Sankhyaki Board का गठन किसने किया था, या फिर लॉर्ड नार्थब्रुक के समय पंजाब में कौन सा आंदोलन हुआ था, या फिर सवाल दे दिया भारत में वित्तीय विकेंद्रीकरण की नीति की शुरुआत ये किस वायसराय ने की थी, या लॉर्ड लिटन ने किस वर्ष दिल्ली दरबार का आयोजन किया था। तो इस तरह के बेहतरीन सवाल आपसे आपकी परीक्षा में पूछे जाते हैं, जिन पर आज हम चर्चा करने वाले हैं, ठीक है। आज हमारा लेक्चर दोस्तों 112वां लेक्चर, इसके पहले कुल 111 लेक्चर आपको दिए जा चुके हैं और 92 नंबर से दोस्तों हम लोगों ने modern history को पढ़ना शुरू किया था। आज हमारा modern history का 20 लेक्चर पूरा हो गया। जी हाँ दोस्तों, 92 से लेकर 12 तक कितना हो गया, 20 लेक्चर आपका कंप्लीट हो जाएगा। और आज हम क्वेश्चन नंबर 3331 से लेकर के 3360 तक के सवालों पर भी चर्चा करने वाले हैं, ठीक है। ध्यान देंगे आप सभी, आप सभी के डिमांड पर ही दोस्तों फाउंडेशन बैच लॉन्च किया गया और ये फाउंडेशन बैच जो चल रहा है इसमें हमारा शानदार सा बैच लॉन्च हुआ है वर्तमान में दोस्तों modern history. अच्छा, जो बच्चे ये सोच रहे हैं ना कि modern history इतना पढ़ने से काम चल जाएगा, आप सही नहीं सोच पा रहे हो दोस्तों। जो modern history इस फाउंडेशन बैच में बना रहा हूं ना, धरती पे आपको कहीं नहीं मिलेगा। चाहे 10 लाख रुपया फीस जमा कर लेना, अगर उस तरह से हिस्ट्री कोई पढ़ा दिया आपको तब आपका ना आप करोगे सर आप बहुत घमंड में बात करें, घमंड में नहीं, मैं जिस प्राइस में दे रहा हूं ना उस प्राइस में उतना अच्छा कंटेंट आपको कोई नहीं दे सकता, मैं दावे के साथ कर रहा हूं और मैंने बहुत रिसर्च करके उस तरह का मैटर बनाया है। एक मौका दीजिए, सिर्फ एक मौका दीजिए दोस्तों, और सिर्फ modern history का बैच ज्वाइन करिए। उसके बाद मैं दोबारा नहीं कहूंगा कि बाकी के बैचेस आपको ज्वाइन करने चाहिए कि नहीं ज्वाइन करने चाहिए, फैसला आपका होगा, आप स्वयं से ज्वाइन करेंगे। ये हमारा हेल्पलाइन नंबर दोस्तों, कॉल करके संपर्क कर सकते हैं। बैच स्टार्ट हो चुका है तो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, ध्यान दीजिएगा आज जो हमारा लेक्चर है ये 112वां लेक्चर है, 3331।
31 से लेकर 3360 तक के सवालों को करेंगे। Lord Meyo के बारे में पढ़ेंगे, नार्थब्रुक के बारे में पढ़ेंगे और लीटन के बारे में पढ़ा जाएगा। पहला और इंपॉर्टेंट सवाल कि भारत में वित्तीय विकेंद्रीकरण की नीति ये दोस्तों किस वायसराय ने स्टार्ट किया? तो याद रखेगा पहली बार ये Lord Meyo ने शुरू किया था। किसने किया था दोस्तों? याद रखेगा Lord Meyo के द्वारा पहली बार इसे स्टार्ट किया गया, Lord Meyo के द्वारा। Lord Meyo दोस्तों कब से कब तक भारत का वायसराय रहा है? तो अठारह से लेकर के अठारह ईस्वी तक दोस्तों ये Lord Meyo क्या था दोस्तों? भारत का वायसराय था और इसी ने भारत में वित्तीय विकेंद्रीकरण की नीति को प्रारंभ किया था। बहुत अच्छा सवाल है, परीक्षा में आ सकता है, ठीक है। अगला सवाल दे रहा है कि Lord Meyo ने भारतीय राजाओं के पुत्रों की शिक्षा के लिए, किसके लिए दोस्तों? पुत्रों की शिक्षा के लिए किस स्थान पर मेयो कॉलेज की स्थापना किया? जी दोस्तों मेयो, वैसे मेयो कॉलेज भारत में कई जगह बने हैं, बट दोस्तों वो कॉलेज जहां पर भारतीय राजाओं के पुत्रों को शिक्षा दी जाती थी, ये वाला मेयो कॉलेज कहां पे था? ये मेयो कॉलेज दोस्तों अजमेर में बना था। और अजमेर कहां दोस्तों? याद रखेगा राजस्थान में है। अच्छा कब बना था? मान लीजिए सवाल आ गया कब बना था, तो दोस्तों जब इसके जाने का समय आ गया था अठारह ईस्वी में, ये दोस्तों तब बना था। इसको भी याद रखेंगे, बहुत अच्छा सवाल है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। लिख रहा पहली बार भारत में प्रायोगिक जनगणना ये कब और किसने कराया था? तो दोस्तों इस बार के पीसीएस में भी दोस्तों ये सवाल आ चुका है, याद रखेंगे पीसीएस में तो 1871 दिया था, गलत है, शायद आयोग को इसके बारे में जानकारी हो ना हो मुझे नहीं पता, लेकिन गलत दिया था, ठीक है। अठारह में दोस्तों पहली बार प्रायोगिक जनगणना कराई गई। जी हां दोस्तों, पहली जो जनगणना हुई थी वो अठारह में हुई थी और किसने कराई थी दोस्तों? तो पहली बार Lord Meyo के समय में हुई थी। किसके समय में? Lord Meyo के समय में, ठीक है। आगे चल के अठारह से ये जनगणना विधिवत अपने समय पर होने लगी, फिर हर दस साल के अंतराल पर यह जनगणना कराई जाती थी। लेकिन पहली वाली जनगणना याद रखेगा वो अठारह नहीं है, अठारह में ही हुआ था और ये एकदम सही जवाब है, ठीक है। अगला सवाल लिख रहा है कि भारत में कृषि विभाग की स्थापना, जी हां दोस्तों कृषि विभाग की स्थापना ये किसने और कब किया था? तो याद रखें दोस्तों भारत में कृषि विभाग भी किसने बना, बनाया था? याद रखेगा Lord Meyo ने बनाया था और कब किया था? तो याद रखेंगे अठारह ईस्वी में। अरे अठारह ईस्वी में कुछ ज्यादा ही काम नहीं कर रहा है, क्यों? जब आया सर तब तो कुछ नहीं किया लगता है, अठारह में भी तो कोई काम करना चाहिए, क्यों सब काम अठारह में? ये काम करते करते ही अठारह में चल बसेगा, इसकी हत्या कर दी जाएगी। ये भारत का पहला ऐसा वायसराय है जिसकी हत्या उसके स्वयं के कार्यकाल में हो गई है, ठीक है। तो याद रखेंगे, अभी आगे मिलेगा हमसे सवाल। लिख रहा Bhartiya Sankhyaki Board, यहां दोस्तों स्टैटिकल बोर्ड जो बना है भारत में, इसका गठन दोस्तों किसने किया? तो पुनः आपका जवाब क्या दोस्तों? पुनः आपका जवाब है इसका गठन भी Lord Meyo ने ही किया है। और कब किया था दोस्तों? तो एक बार फिर से अठारह यहां दोस्तों अठारह में यह बनाया गया है। इसी के साथ साथ दोस्तों एक सवाल और देता है, भारतीय सांख्यिकी संरक्षण, भारतीय भारतीय सांख्यिकीय सांख्यिकीय संरक्षण संस्थान, ठीक है, सांख्यिकीय संरक्षण संस्थान दोस्तों ये किसने बनाया है? तो ये बोर्ड के अलावा दोस्तों ये संस्थान भी याद रखेगा, ये भी दोस्तों किससे संबंधित है? यह भी Lord Meyo से ही संबंधित है। ये विभाग है, संस्थान क्या एक तरह से विभाग है, ठीक है, संस्थान नहीं, संस्थान और विभाग में अंतर होता है, ठीक है, तो याद रखेंगे, यहां से आप संस्थान हटा लीजिए, ये विभाग कर लीजिए, ठीक है। तो ये विभाग भी किसने बनाया था दोस्तों? ये Lord Meyo ने बनाया था। साथ ही साथ दोस्तों भारतीय सांख्यिकी बोर्ड जो बना था वो बोर्ड भी इसी ने ही बनाया था, ठीक है। आगे लिख रहा दोस्तों, Lord Meyo ने आयकर की दर, जो इनकम टैक्स लगता था दोस्तों, ठीक है, आयकर मतलब क्या हो गया, जो आपके आपके मतलब लोगों के इनकम पर जो दोस्तों टैक्स लगता था वो बढ़ाकर कितना कर दिया, तो पहले दोस्तों एक परसेंट लगता था, जो अब बढ़ाकर कितना कर दिया गया था, ढाई परसेंट कर दिया गया था। कितना कर दिया गया था? ढाई परसेंट कर दिया गया था। तो याद रखेंगे दोस्तों Lord Meyo के समय में ही ये इनकम टैक्स जो था वो एक प्रतिशत से बढ़ाकर कितना कर दिया गया, ढाई प्रतिशत कर दिया गया था। ये सवाल भी याद रखेंगे। ऐसे ही कमाल के सवाल आपसे आपकी परीक्षा में पूछे जाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। लिख रहा भारत का एकमात्र वायसराय कौन था? एकमात्र वायसराय कौन था जिसकी हत्या उसके कार्यकाल में हो गई? तो याद रखेंगे दोस्तों Lord Meyo की हत्या। किसकी हत्या दोस्तों? Lord Meyo की हत्या उसके कार्यकाल में हो गई थी। अच्छा सवाल आता दोस्तों कहां पर इसकी हत्या हुई थी, तो क्या बताएंगे? इसकी हत्या हुई थी अंडमान निकोबार में। कहां हुई थी? गया था अंडमान निकोबार, वहीं दोस्तों इसकी हत्या कर दी गई थी। तो यह सवाल भी आपको याद रखना है, ठीक है। किसने हत्या किया था? एक अफगानी ने हत्या किया था। लिख रहा किस अफगान कैदी ने, किस अफगान कैदी ने वायसराय की हत्या कर दी? तो उस अफगान कैदी का नाम क्या था? याद रखेगा Sher Ali Afridi. क्या नाम है दोस्तों? शेर अली अली अफरीदी, अफरीदी। जी हाँ दोस्तों, Sher Ali Afridi का नाम आप याद रखेंगे दोस्तों। इसने हत्या किया था और कब हत्या किया था बताया ना कि अठारह सौ बहत्तर में ही इसकी हत्या भी हो जाएगी और अंडमान निकोबार में एक कैदी ने इसकी हत्या कर दी। तो ये भारत का एकमात्र वायसराय है जिसकी हत्या उसके कार्यकाल में हुई है। कार्नवालिस भी दोस्तों एक वायसराय था जो हमने पीछे पढ़ा था, वायसराय नहीं कार्नवालिस गवर्नर जनरल था, इसलिए दोस्तों वहां पर सवाल अलग था। वो बंगाल का गवर्नर जनरल था जिसकी मृत्यु हो गई थी, तो उसका मकबरा दोस्तों गाजीपुर में बना था, ठीक है। तो दोस्तों क्या था वो बंगाल का, जो आपको याद आ रहा है, बंगाल का गवर्नर जनरल क्या था दोस्तों? बंगाल का गवर्नर जनरल था। और इसका मकबरा कहां बना हुआ है? तो गाजीपुर में बना हुआ है, ठीक है। गाजीपुर उत्तर प्रदेश में क्या है दोस्तों? मकबरा, ठीक है। इसका क्या बना हुआ है? मकबरा बना हुआ है। तो ये भी आप याद रखेंगे। तो ये अलग सवाल हो गया, ठीक है। आगे देखिए लिख रहा Lord Meyo के बाद भारत का कार्यवाहक वायसराय किसे नियुक्त किया गया? क्योंकि दोस्तों Lord Meyo तो दोस्तों ऐसा तो है नहीं कि रिटायर हो गया था, Lord Meyo की अचानक से हत्या कर दी गई, इस वजह से यहां पर कार्यवाहक वायसराय आता और भी कितने दिन के लिए दोस्तों? तो केवल और केवल चौदह दिन के लिए। सर कौन सी बात हो गई? फरवरी अठारह सौ बहत्तर में दोस्तों इसकी हत्या होती है। और याद रखेंगे Sir Jon Strechi यहां पर आया है। कौन आया दोस्तों? Sir Jon Jon Strechi दोस्तों नाम आता है यहां पर, ठीक है। ये दोस्तों भारत का कार्यवाहक वायसराय बनकर आता है, केवल और केवल चौदह दिन के लिए वायसराय बनकर आता है। सर अचानक से मतलब मृत्यु हो जाती है, इस वजह से यहां पॉइंट किया गया। किस वायसराय के शासनकाल में बंगाल में भयानक अकाल पड़ा था? बताइए किसके शासनकाल की बात हो रही दोस्तों? तो ये अकाल अब किसके काल में पड़ा है? याद रखिए जो अगला वायसराय है दोस्तों उसका नाम है लॉर्ड नार्थब्रुक। क्या नाम है दोस्तों? लॉर्ड नार्थब्रुक नाम है दोस्तों। इसके पहले हमने किसके बारे में पढ़ा था? इसके पहले हमने पढ़ा था Lord Meyo के बारे में। किसके बारे में पढ़ा था? Lord Meyo के बारे में। इसका कार्यकाल दोस्तों कब से कब तक था? तो अठारह सौ उनहत्तर से लेकर के अठारह सौ बहत्तर ईस्वी तक था, ठीक है। और इसका कार्यकाल कितना हो जाएगा दोस्तों? तो अठारह सौ बहत्तर से लेकर अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी तक, ठीक है, चार साल तक, अठारह सौ बहत्तर चार छिहत्तर। तो याद रखेंगे लॉर्ड नार्थब्रुक का समय। लॉर्ड नार्थब्रुक के समय पंजाब में दोस्तों कौन सा आंदोलन होता है? पंजाब में कौन सा आंदोलन है? तो याद रखिएगा पंजाब में हुए आंदोलन का नाम है Kuka Aandolan. क्या नाम है दोस्तों? Kuka Aandolan नाम है, याद रखेंगे। अब दूसरा इससे सवाल पूछता है दोस्तों, Kuka Aandolan ये किसके नेतृत्व में दोस्तों स्टार्ट किया गया था? किसके नेतृत्व में? तो याद रखें दोस्तों ये नामधारी सिखों ने इस आंदोलन को किया था। नामधारी, नामधारी सिखों ने इस आंदोलन को किया था, ठीक है। किस वजह से? अगर यहां पर आपसे आपकी परीक्षा में दोस्तों कारण पूछ ले तब क्या बताएंगे कि किस कारण से यह आंदोलन हुआ था, तब क्या जवाब होगा? याद रखेगा अंग्रेज यहां पर गौ हत्या करने के लिए उकसा रहे थे, ठीक है। अंग्रेजों, अंग्रेजों द्वारा द्वारा गौ हत्या, जी हां दोस्तों, गौ हत्या को क्या दिया जा रहा था दोस्तों? बढ़ावा दिया जा रहा था, उकसाया जा रहा था। इसके लिए पंजाब में आंदोलन होता है जिसका नाम है Kuka Aandolan, ठीक है। कब होता है दोस्तों? तो याद रखेंगे अठारह सौ बहत्तर में आंदोलन हुआ है, ठीक है, और इसको भी याद रखेंगे, ठीक है। अगला सवाल लिख रहा है कि लॉर्ड नार्थब्रुक ने बड़ौदा के किस शासक को भ्रष्टाचार के आरोप में दोस्तों क्या कर दिया, उसे उसके पद से हटा दिया। तो उस राजा का नाम था, उस शासक का नाम था Malharrav Gayakbad. क्या नाम है दोस्तों? याद रखेंगे मल्हार, मल्हार राव राव गायकवाड़, याद रखिएगा गायकवाड़ नाम है दोस्तों। ये कहाँ का है दोस्तों? याद रखेंगे ये बड़ौदा का शासक था दोस्तों, और उसको पदच्युत कर दिया गया। किस वजह से दोस्तों? तो भ्रष्टाचार के आरोप में लिप्त होने की वजह से उसे क्या कर दिया गया था? पदच्युत कर दिया गया था। यह सवाल भी याद रखेंगे। अगला सवाल लिख रहा है दोस्तों कि किस वायसराय ने कहा था कि मेरा उद्देश्य करों को हटाना नहीं, करों को हटाना, करों को हटाना, करों को हटाना तथा अनावश्यक वैधानिक कार्रवाइयों को बंद करना है, ठीक है। यानी वो चाहता था कि टैक्स जो है दोस्तों वो हटे, जो बेकार के टैक्स हैं वो हट जाएं, जो बेकार की वैधानिक कार्रवाइयां हैं, अनावश्यक वैधानिक कार्रवाइयां हैं वो हट जाएं। तो ये कौन चाहता था दोस्तों? याद रखेंगे लॉर्ड नार्थब्रुक ही चाहता था। कौन चाहता था? लॉर्ड नार्थब्रुक ही ये चाहता था। इसलिए इस सवाल का सही जवाब भी यही होगा। अब जिन्हें पता नहीं होता दोस्तों वो तो कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन आपको ध्यान देना है कि क्या सही है और क्या गलत है। अगला सवाल लिख रहा है कि लॉर्ड नार्थब्रुक के कार्यकाल में किसने भारत की यात्रा की? जी हां दोस्तों, भारत की यात्रा पर कौन आया था? तो याद रखेंगे Prince of Vells आए थे। कौन आए थे दोस्तों?
यहां पर भारत की यात्रा पर कौन आता है? Prince of Vells. अच्छा, नाम क्या दोस्तों? यानी वेल्स के राजकुमार। वेल्स एक देश है दोस्तों, Prince of Vells, उसके राजकुमार है जिनका नाम है Advard III. क्या नाम है दोस्तों? Advard III का भारत आगमन होता है। और किसके समय में दोस्तों? तो याद रखेंगे लॉर्ड नार्थब्रुक के समय में ये भारत आए थे। ये सवाल भी आपको याद रखना। और लॉर्ड नार्थब्रुक का समय क्या दोस्तों? तो याद रखेंगे 1872 से लेकर के 1876 ईस्वी का जो समय है, ये समय इनका है। ठीक है, आगे लिख रहा है किस नहर के खुलने से भारत और ब्रिटेन के बीच, जी हां दोस्तों, व्यापार में वृद्धि हो गई। तो याद रखेगा इसी समय दोस्तों स्वेज नहर का उद्घाटन हुआ था। जी हां दोस्तों, स्वेज नहर खुल गया था। ठीक है, स्वेज नहर का निर्माण कब हुआ था दोस्तों? तो याद रखेंगे अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में। जी हां दोस्तों, अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में स्वेज नहर का निर्माण हुआ है। अब स्वेज नहर दोस्तों खुल चुका है, तो भारत और ब्रिटेन के बीच में यात्रा और आसान हो गई है, क्योंकि इसके खुलने की वजह से जहाजें अब पूरा अफ्रीका का चक्कर लगा के नहीं आती। अब जहाजें दो होती ये भूमध्य सागर से लाल सागर होते हुए फारस की खाड़ी निकल आती हैं बहुत आराम से। तो इसलिए दोस्तों इस स्वेज नहर वाला सवाल भी इंपॉर्टेंट है। देखिए STUDY91 के प्लेटफॉर्म से कई सारी किताबें लॉन्च की गई हैं, इन किताबों को लीजिए, इन किताबों के माध्यम से आप तैयारी और भी बेहतर ढंग से कर सकते हैं। ठीक है, तो अलग-अलग परीक्षाओं के लिए, अलग-अलग विषय के लिए किताबें, हमारा हेल्पलाइन नंबर है, कॉल करके आप संपर्क कर सकते हैं। ठीक है, और modern history का जो बैच है दोस्तों, सुपर सेलिंग बैच है, जबरदस्त बैच है। देखिए अगर आप वाकई में चाहते हैं क्वालिटी चेक करना, तो मैं आपको भरोसा दिला रहा हूँ, मेरे पास ऐसे फाउंडेशन कोर्स के लिए दोस्तों बहुत सारे बैच हैं, लेकिन अगर मैं आपको मोटिवेट कर रहा हूँ कि नहीं आप modern history का बैच लीजिए, इसका मतलब उसमें कुछ जरूर खास होगा, कुछ बेहतर होगा, तभी मैं कर रहा हूं। देखिए मैं हमेशा बेचने की बात नहीं करता, आप मेरी आदत जानते हैं, मैं कभी भी सेल्स प्रमोशन इस तरीके से नहीं करता। पहली बार जी जान लगाकर अगर कोई शानदार तरीके से मैं किसी बैच पर काम कर रहा हूं तो modern history के बैच पर काम कर रहा हूं, और ये आप देख सकते हैं। ठीक है, देखने के बाद आप अपने आप को रोक नहीं पाएंगे, 10-20 लोगों को दिखाए बिना रोक नहीं पाएंगे कि देखो modern history ऐसे पढ़ी जाती है, modern history ऐसे पढ़ाया जाता है। मैं विश्वास दिला रहा हूं आपको। ठीक है, आप अगर आज मेरे साथ, आप मैं कई सालों से पढ़ा रहा हूं, अगर आप मेरे साथ जुड़े हैं तो मेरी आदतें आपको पता होगी कि नितिन सर क्या करते हैं और क्या नहीं करते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल देखिए, लिख रहा है किस वायसराय को ओवन मेरिडिथ के नाम से जाना जाता था? किसके नाम से दोस्तों? तो याद रखेंगे ये नया वायसराय है, ये अगला वायसराय जो लॉर्ड लिटन है दोस्तों, उसी को ओवन मेरिडिथ के नाम से जाना जाता था। ठीक है, तो यहाँ पे ठीक है, लॉर्ड, लॉर्ड लिटन को दोस्तों किसके नाम से जाना जाता था? मेरिडिथ के नाम से। जो तो हमने शुरुआत में पढ़ा मेयो के बारे में, किसके बारे में पढ़ा? मेयो के बारे में, जो आया था दोस्तों अठारह सौ उनहत्तर से लेकर बहत्तर ईस्वी के बीच में। ठीक है, दूसरे नंबर पर दोस्तों हमने आज किसको पढ़ा? आज हमने पढ़ा लॉर्ड नार्थब्रुक के बारे में, लॉर्ड नार्थब्रुक के बारे में। इसका शासन कब से कब था दोस्तों? तो अठारह सौ बहत्तर से लेके अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी तक। और अब कौन आ गया दोस्तों? लॉर्ड लिटन आ गया है। और ये कब से कब तक है दोस्तों? याद रखेगा अठारह सौ छिहत्तर से अठारह सौ छिहत्तर से लेकर के 80 तक, यानी चार साल तक ये भी है, ठीक है। तो इसको भी याद रखेंगे दोस्तों, लॉर्ड लिटन। जी हाँ दोस्तों, इंपॉर्टेंट सवाल है। लिख रहा है लॉर्ड लिटन ने किस वर्ष दिल्ली दरबार का आयोजन किया? दोस्तों इसी तरह की एक दिल्ली दरबार और भी लगी थी, लेकिन वो दिल्ली दरबार दोस्तों जो आपको याद आ रहा ना, वो 1911 वाला याद आ रहा है। 1911 की बात नहीं दोस्तों, ये वाली जो दिल्ली दरबार थी ये लॉर्ड लिटन के समय में लगा था और ये लगा था जनवरी 1877 में। कब लगा था दोस्तों? जनवरी 1877 में दोस्तों ये लगा था, तो ये याद रखेगा। और ये जो था दोस्तों ये द्वितीय दिल्ली दरबार था। क्या था ये दोस्तों? ये द्वितीय दिल्ली दरबार था। इसके पहले लॉर्ड लिटन के कार्यकाल में भी दिल्ली दरबार लग चुका था। लिख रहा दिल्ली दरबार के आयोजन में ब्रिटेन, ब्रिटेन की जो महा, महारानी थी विक्टोरिया, उनको कौन सी उपाधि से सम्मानित किया गया? तो इनको एक उपाधि दिया गया दोस्तों, Kaisar-E-Hind की उपाधि। कौन सी उपाधि? कैसर ये हिंद की उपाधि दिया गया था। तो ये सवाल भी याद रखेंगे, Kaisar-E-Hind की उपाधि कब दिया गया था? दिल्ली दरबार के दौरान दिया गया था। दिल्ली दरबार कब लगा था? यह 1877 में लगा था। किसके कार्यकाल में लगा था? लॉर्ड लिटन के कार्यकाल में लगा था, ठीक है। एक एक सवाल आपको क्लियर कट तरीके से पता होना चाहिए बिना किसी ऑप्शन के। मेरी आदत आप जानते हैं, मैं आपकी प्रैक्टिस किसी ऑप्शन पे नहीं कराता। यही रीजन है कि तैयारी आपकी बेहतर है, सीधे सवाल आता है और सवालों पर सीधे बातचीत होती है, कोई गलत ऑप्शन की कोई बात नहीं होती, ठीक है। आगे देखिए, लिख रहा किस वायसराय ने वर्नाकुलर प्रेस एक्ट पारित किया? जी हां दोस्तों, ये वर्नाकुलर प्रेस एक्ट के द्वारा दोस्तों भारतीय समाचारों पर प्रतिबंध लगा दिया गया था। आपको याद होगा, भारतीय समाचार पत्रों पर, समाचार पत्रों पर, पत्रों पर, पत्रों पर प्रतिबंध लगा दिया गया था। जी हां दोस्तों, बहुत सारे उस पे प्रतिबंधित किया गया था, तो याद रखेंगे, ठीक है। तो यहां पर यह प्रेस एक्ट दोस्तों कब आया था? अभी आपसे खाली यही पूछ रहा है कि यह आया कब था, तो लॉर्ड लिटन के समय में ही आया था, लॉर्ड लिटन के समय में ही आया था। और कब आया था समय पूछ दे तो याद रखेंगे 1878 ईस्वी में दोस्तों ये वर्नाकुलर प्रेस एक्ट आया है, इसको याद रखेगा। और इसी प्रेस एक्ट के माध्यम से भारतीय समाचार पत्रों पर कठोर प्रतिबंध लगाया गया, कठोर प्रतिबंध लगाया गया कि वो अपने मन से कोई समाचार न जो है छाप सके, ठीक है। भारतीय शस्त्र अधिनियम बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है दोस्तों, और इस तरह के सवाल आजकल परीक्षाओं में खूब पूछे जा रहे हैं, क्योंकि यही उटपटांग वो सवाल हैं जो हमें डिस्टर्ब करते हैं, जो हमें परेशान करते हैं, ठीक है दोस्तों। इस शस्त्र अधिनियम के माध्यम से हुआ क्या कि भारतीयों को शस्त्र रखने की मनाही हो गई। जी हां दोस्तों, क्या हुआ, यह नया एक्ट आता है और इसमें फिर क्या होता है दोस्तों, भारतीयों को शस्त्र रखने की क्या हो गई दोस्तों, मनाही हो गई कि अब जो भारतीय हैं वो अपने पास क्या नहीं रख सकते, शस्त्र नहीं रख सकते, ना ही शस्त्र रख सकते हैं, ना ही शस्त्रों को खरीद बेच सकते हैं। क्या कर सकते हैं, ना ही शस्त्र रख सकते हैं, ना ही शस्त्रों को खरीद बेच सकते हैं। ये दोनों चीजों की मनाही हो गई दोस्तों। और ये अधिनियम कब आया था, तो याद रखेंगे आया था 1878 ईस्वी में। तो आप मुझे बता दो ये सवाल इंपॉर्टेंट है कि नहीं है।
यह सवाल इंपॉर्टेंट है कि नहीं? क्या इस तरह के सवाल आ सकते हैं परीक्षा में? बेशक आ सकते हैं और आते भी हैं, आते भी हैं दोस्तों, इसको आप याद रखेंगे। लॉर्ड लिटन ने किसकी अध्यक्षता में, क्योंकि इसके समय में दोस्तों अकाल भी पड़ा था, अकाल जानते हैं ना, अकाल होता, अकाल नहीं होता, अकाल होता है, ठीक है। तो दोस्तों किसकी अध्यक्षता में यहां अकाल आयोग का गठन हुआ? तो याद रखेगा रिचर्ड स्ट्रेची नाम है इसका। क्या नाम है? रिचर्ड स्ट्रेची नाम है दोस्तों। इसकी अध्यक्षता में दोस्तों एक अकाल आयोग बना था। और एक कब बना था दोस्तों? याद रखेंगे जब इसके जाने का समय आ गया था तब बना था, 1880 ईस्वी में, क्योंकि इसका शासनकाल कब से कब तक, कार्यकाल कब से कब तक है? 1776 से लेके 1780 तक रहता है। 80 में ही दोस्तों रिचर्ड स्ट्रेची की अध्यक्षता में एक अकाल आयोग का गठन किया जाता है वर्ष 1880 ईस्वी में। तो इस सवाल को भी आप याद रखेंगे। समझ में आ गया? चलिए आगे बढ़ते हैं। लिख रहा है किस वायसराय ने अलीगढ़ मुस्लिम एंग्लो प्राच्य, अलीगढ़ मुस्लिम एंग्लो प्राच्य महाविद्यालय, आप एंग्लो प्राच्य मत बोलिए, खाली अलीगढ़ मुस्लिम महाविद्यालय बोल सकते हैं। तो दोस्तों इसकी स्थापना कब हुई थी? तो आपको पता होगा दोस्तों, सबसे पहले आप बात करें यहां Mohammedan, Mohammedan, Mohammedan Anglo Oriental College, कौन सा दोस्तों? एंग्लो ओरिएंटल, ओरिएंटल कॉलेज, ठीक है। मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना वर्ष 1875 में किसने किया था? Sir Saiyad Ahmad Khan ने किया था। किसने किया था? सर सैयद, सैयद अहमद, अहमद खान ने किया था, जो आगे चल के अलीगढ़ विश्वविद्यालय के नाम से जाना गया। तो याद रखिएगा इसकी स्थापना इसी लीटन के द्वारा किया गया। किसके द्वारा दोस्तों? जब ये चेंज हुआ नाम ना, तो लीटन के द्वारा दोस्तों ये अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के रूप में हमारे समक्ष आता है। लॉर्ड लीटन ने सिविल सेवा परीक्षाओं में प्रवेश पाने की जो आयु थी, ठीक है, प्रवेश पाने की जो आयु थी उसको घटाकर कितना कर दिया दोस्तों? तो पहले देखिए 21 वर्ष था, पहले कितना था? पहले 21 वर्ष के लोग प्रवेश कर सकते थे, ठीक है। बाद में दोस्तों घटाकर कितना कर दिया गया? 19 वर्ष कर दिए। तो कंपटीशन और ज्यादा किया जा रहा है ना। मान लीजिए आज कंपटीशन आप दे पाते हैं, कल सरकार कोई नोटिफिकेशन ला दे कि खाली 18 वर्ष के बच्चे ही परीक्षा दे पाएंगे, तो बाकी लोगों तो ऐसे ही बाहर हो गए। उसी तरह से दोस्तों 21 वर्ष से घटा करके 19 वर्ष कर दिया। किसने? लीटन ने। आ, किसने दोस्तों? तो याद रखेंगे लीटन ने, यह भी इंपॉर्टेंट है। लॉर्ड लीटन के शासनकाल में कौन सा युद्ध हुआ? जी हां दोस्तों, एक इंपॉर्टेंट युद्ध भी दोस्तों इसके समय में हुआ है। वह कौन सा युद्ध है? याद रखेंगे द्वितीय आंग्ल अफगान युद्ध। कौन सा? द्वितीय आंग्ल अफगान, आंग्ल अफगान युद्ध। दोस्तों ये किसके समय में हुआ था? ये लीटन के समय में हुआ था। और कब हुआ था दोस्तों? तो ये युद्ध हुआ था, आपको पढ़ाया भी गया है, नवंबर 1878 में। कब हुआ था दोस्तों? नवंबर 1878 में ये लीटन के समय में दोस्तों युद्ध हुआ था, द्वितीय आंग्ल अफगान युद्ध, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कह रहा दूसरे आंग्ल अफगान युद्ध के दौरान अफगानिस्तान का अमीर जो था दोस्तों उसका नाम है शेर अली। शेर अली खान ये देश छोड़कर कहां भाग गया? तो कहा जाता है कुछ कुछ किताबों में लिखा है दोस्तों कि रूस भाग गया, कुछ किताबों में लिखा है रूस भाग गया, और कुछ किताबों में लिखा है कि तुर्किस्तान भाग गया। कहां भाग गया? तुर्किस्तान, ठीक है। तो याद रखिएगा अलग अलग किताबों में अलग अलग डेटा है, इसलिए मैं दोनों दे दे रहा हूं ताकि आप कोई कंफ्यूजन में ना आए, ठीक है। और ये जो द्वितीय आंग्ल अफगान युद्ध है दोस्तों, ये लड़ा कब से कब गया है? तो 1878 से लेकर के 1880 तक के समय में दोस्तों ये लड़ा गया है। लिख रहा है शेर अली खान जो था दोस्तों तो भाग गया। तो दोस्तों अब अफगानिस्तान का नवाब कौन बना? तो अफगानिस्तान का नवाब दोस्तों उसका पुत्र बना। उसका पुत्र जो था उसका नाम था Yakub Khan. क्या नाम है दोस्तों? याकूब Yakub Khan. ये Yakub Khan को दोस्तों अगला नवाब चुना गया। कहां का? ये अफगानिस्तान का अगला नवाब बना है, ठीक है। और इसी के साथ अंग्रेजों ने संधि भी किया है, ठीक है। तो अगला सवाल यही दे रहा है दोस्तों कि Yakub Khan के साथ अंग्रेजों ने कौन सी संधि की, कौन सी संधि Yakub Khan के साथ किया है? क्योंकि पिताजी तो भाग गए, तो याद रखेगा इसके साथ Gandmak ki Sandhi हुई है, ठीक है। थोड़ा सा डिफिकल्ट नाम है, ध्यान दीजिएगा। कौन सी संधि हुई दोस्तों? Gandmak ki Sandhi हुई है, ये भी याद रखेंगे। ये सब अच्छे अच्छे सवाल हैं, पूछता है सवाल परीक्षा में, ऐसा नहीं कि मैं अपने मन से कुछ भी लाके दे दे रहा हूं। जो सवाल आता है भाई आपको भी तो नया चाहिए ना, तो जो सवाल आप नहीं जानते हैं उसको जानकारी मिलाइए कि क्या-क्या परीक्षा में पूछा जा सकता है, किस किस तरह के सवाल परीक्षा में बन सकते हैं। लिख रहा भारतीय ईसाई विवाह अधिनियम। आपने बहुत सारे अधिनियम देखा होगा, लेकिन भारतीय ईसाई विवाह अधिनियम के बारे में आपने नहीं सुना होगा। आप बताइए कि ये एक्ट कब पारित किया गया। अभी तक तो खाली आपने यही सुना कि भारत में ईसाई धर्म प्रचारक आते थे और वो अपने धर्म का प्रचार करते थे। साथ ही साथ हमने ये भी पढ़ा कि जो विदेशी आते थे वो भारतीयों, भारतीय महिलाओं से विवाह करते थे ताकि वो विवाह करने के बाद वो भारतीय नागरिक बन जाए, वो भारत में बस जाएं। लेकिन इसके लिए दोस्तों कौन आ, किसने अलग से अधिनियम पारित किया? तो लॉर्ड लिटन के समय में ही आ, ये सॉरी लॉर्ड लिटन कर रहा हूं, ठीक है। सवाल क्या लिख रहा है दोस्तों? भारतीय ईसाई विवाह अधिनियम ये दोस्तों किसने पारित किया था? तो याद रखेंगे दोस्तों ये लॉर्ड नार्थब्रुक के समय में आ, पारित हुआ था। किसके समय में? लॉर्ड नार्थब्रुक के समय में। ऐसा नहीं कि लीटन पढ़ते पढ़ते लीटन बोल दीजिए, ठीक है, इसलिए मैं जानबूझ के सब सवाल मिक्स कर दिया, ठीक है। तो याद रखेगा लॉर्ड नार्थब्रुक के समय में किसने पारित किया था, यही आपसे पूछा है, तो यहीं पर। और इसी समय दोस्तों एक फैक्ट और याद रखेगा, Aarya Samaj, Aarya Samaj में दोस्तों आपने पढ़ा होगा कि अंतरजातीय विवाह को भी मान्यता मिल गया था, अंतरजातीय विवाह को मान्यता मिल गया था, तो अंतरजातीय विवाह भी दोस्तों अब होने लगा था, ये वही समय चल रहा है, ठीक है। यूनिवर्सल मैरिज एक्ट दोस्तों कब पारित हुआ था? अब आपसे अधिनियम की बात कर रहा है और पूछा जा रहा है दोस्तों कि यूनिवर्सल मैरिज एक्ट, ठीक है, यूनिवर्सल मैरिज एक्ट कब आया था? तो याद रखेंगे ये आया था दोस्तों अठारह ईस्वी में। कब आया था? अठारह में। और अठारह में वायसराय कौन था? तो याद रखेगा लॉर्ड नार्थब्रुक था। कौन था दोस्तों? लॉर्ड नार्थ ब्रुक दोस्तों ये वायसराय है, ये कब से कब तक रहेगा दोस्तों? तो 1872 से लेकर 1876 तक है, याद रखेंगे। उसी दौरान दोस्तों भारत में यूनिवर्सल मैरिज एक्ट आया था। कौन सा आया था? यूनिवर्सल मैरिज एक्ट। अगला सवाल लिख रहा है, किस वायसराय ने ब्रिटिश व्यापारियों के लिए कपास पर कर को समाप्त कर दिया? कपास पर अब उन्हें किसी तरह का कर नहीं देना था, और ये किसने समाप्त किया था? फिर से दोस्तों आपका जवाब क्या हो जाएगा? लॉर्ड लीटन हो जाएगा। क्या आप क्या बोलने वाले थे? आपके मुंह से लॉर्ड नार्थब्रुक निकलने वाला था, मैं समझ रहा था दोस्तों, इसलिए फिर से एक बार मिक्स क्वेश्चन दे रहा हूं, याद रखेंगे। और लीटन का समय क्या है दोस्तों? तो 76 से 80 है। लीटन का समय क्या है? 76 से 80 है। उसने कपास से कर को हटा लिया था, केवल किसके लिए? केवल ब्रिटिश व्यापारियों के लिए, केवल और केवल ब्रिटिश व्यापारियों के लिए कर को हटाया था। वहीं दोस्तों मेयो ने क्या किया था? इनकम टैक्स को 1% से बढ़ाकर कितना कर दिया था? 2.5% कर दिया था। तो यह सवाल भी आप याद रखेंगे, ठीक है। पता चला क्या कब क्लास समाप्त हुआ? नहीं पता चला ना। देखिए STUDY91 में अगर आप पढ़ेंगे ना तो कतई पता नहीं चलेगा, और मजे के साथ दोस्तों आप क्लास को अटेंड कर पाएंगे, ठीक है। देखिए modern history की बैच आ चुकी है, बस इतना ही कहूंगा। और ई बुक हमारे अवेलेबल है दोस्तों, हैंड रिटन नोट्स जो हमारे कई सारे विषय पूरी तरह से पढ़ा दिए गए तो उनके नोट्स हैं, ये भी आप हमारे वेबसाइट से ले सकते हैं। लेकिन अगर ये वाले नोट्स आप लेते हैं तो आपको खुद से प्रिंट आउट कराना होगा। अगर आप किताब को ऑर्डर करते हैं तो किताबें आपके घर जाती हैं। दोनों ऑप्शन आपके पास हैं। बाकी अच्छे से तैयारी करिए बढ़िया से और ध्यान दीजिएगा, ठीक है। अच्छा एक चीज़ और ध्यान रखेंगे दोस्तों आप सभी, आप एक बार चेक कर लीजिए कि चैनल को सब्सक्राइब किया है कि नहीं, और अगर नहीं सब्सक्राइब किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि नोटिफिकेशन जो मैसेज जाता है आपके पास कि नितिन सर की क्लास आ रही है, वैसे तो क्लास अब डेली चलती है, कभी छुट्टी उट्टी होती नहीं है, कोई संडे नहीं हमारे लिए है, ठीक है। और लगातार दोस्तों ये क्लासेस दी जा रही है आपको, ताकि जल्दी से जल्दी ये modern history दोस्तों कंप्लीट हो जाए और हम फिर नए सब्जेक्ट की तरफ बढ़ सके। नए सब्जेक्ट में फिर हम चर्चा करेंगे ज्योग्राफी वगैरह के बारे में, वो सब्जेक्ट भी पढ़ाया जाएगा। इसी सीरीज में दोस्तों सब चलेगा, तो आप सीक्वेंस से देखिए, आपसे यही निवेदन है। और अगर आपको लगे कि नितिन सर बढ़िया मेहनत कर रहे हैं, अच्छा मेहनत कर रहे हैं, बढ़िया कंटेंट ला के दे रहे हैं, तो एक निवेदन और आप सभी से है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए और शेयर करिए। आपसे प्लीज़ निवेदन है, कमेंट कर दीजिए अपना जो कुछ भी आपको महसूस हो रहा है, ठीक है। तो मिलते हैं दोस्तों अगले लेक्चर में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। जय हिंद, जय Bharat, thank you, thank you so much.